अलो गाईज वेलकम बैक टो रियल काफेक्स एंड कैसे आप सब लोग तो गाईज अगर आप लोग कन्फ्यूज हो टाटा पंच और टाटा एक्स्टर के बीच में मुझे बहुत सारे क्वेरी जायती लोगों की जो पूछ रहे हैं कि हमें कौन सी कार लेनी चाहिए और कौन स कार आपके लिए बढ़िया हो सकती है और आपको किस कार की तरफ जाना चाहिए तो गाईज बात करते हैं टाटा पंच को मैं डेट साल से ओग गर रहा हूं इसको मैंने काफी जादा चलाया है काफी कंडिशन पर इसको ड्राइब किया है तो उसके बीसिस में मैं बता सकता ह हुँ पहले तो मैं आपको यह बता दून कि क्यू इन के बीच में अपको मिल रहे 據 कंडियें करती नों का्हन है कि और का इसकी वज्य यही है कि दोनों के design wise आप दोनों कारों को देखोगे तो दोनों थोड़ा SUV लुक वाली का रहे हैं बट क्या सच में ऐसा है तो आज मैं आपको बताता हूँ अगर मैं बात करूँ पंच की तो पंच में जब आप बैठते हो तो येस आपको एक SUV वाला feel इस कार में आता है अपराइट stance है इस कार में जब आप बैठोगे ड्राइविंग पुजिशन का आपको visibility काफी अच्छी मिलती है bonnet के edges आपको clear दिखाई देते हैं इस कार में और आप कहीं ना कहीं आपको एक SUV फील होती है वो इस कार में आती है dimension wise भी अगर मैं इस कार को compare करूँ तो width इस कार में आपको extra से ज़ोड़ी ज़ादा मिलती है तो ज़ादा comfortable है इस कार में अगर आप तीन लोग बैठ रहे हो तो ज़ादा comfortably में ये भी नहीं कहूंगा कि तीन adult अराम से बैठ सकते हैं well built वाले फिर भी अगर comfortably बैठना है तो दो adult और एक बच्चा बट फिर भी width ज़ादा होने के बज़े से इसमें थोड़ा ज़ादा comfort आपको मिलेगा इसके लावा अगर बात करें Hyundai extra की तो Hyundai extra में जब आप बैठोगे तो आपको जो feel आने वाला है न वो एक mid-size SUV segment का नहीं आने वाला वो कहीं ना कहीं आपको थोड़ा hatchback से similar लगेगा अगर आपने i10 चलाई होगी तो आपको थोड़ा थोड़ा वैसा ही feel देगा because interior almost same है कार का उसके अलावा जो आपकी riding position है वो भी एक mid-size SUV segment वाली नहीं है आप इतना उचा नहीं बैठते हैं इस कार में although आपको high desirable feature उस कार में मिल जाते है जिसकी वज़े से आप एक perfect riding position अपनी कार में ले सकते हो बट फिर भी जो उसका driving stance है वो इतना upright नहीं है आप इतना उचा नहीं बैठते जिर compare to Tata Punch तो वो वाला feel भ आपको extra में नहीं आने वाला वो कहीं ना कहीं आपको hedgeback से similar experience देगी वो कार बात करें उस कार की driving experience की तो वो कार पंच से जादा आपको peppy engine उसका feel होगा because of his curve weight उसका curve weight थोड़ा कम है पंच के comparison में तो engine जादा peppy feel होगा अगर आप accelerate करोगे तो response वो कार आपको जादा देगी उसके अलावा 4-cylinder engine मुनी की वैसे NBH level भी उस कार का काफी लो है vibration और noise की issue उस कार में आपको feel नहीं होने वाला काफी refined engine है Hyundai जिसे जाना जाता है अपनी refinement engine refinement और उनकी gear shifting भी आप देखोगे बहुत smooth gear shifting है तो यह सब सीजे आपको Hyundai extra में मिलेंगी जो कहीं न कहीं आपको थोड़ा बहुत punch में मिस लगेगा engine के prospect से मैं बात कर रहा हूँ वह आपको थोड़ा punch में मिस लगेगा वही चीज engine driving experience की बात करूँगा तो वह आपको Hyundai extra ज़दा अच्छे देगी बट वहीं बात करूँ दोनों की suspension की तो जिस तरह से punch की suspension है बहुत अच्छे tune केंगे आपको off-road patches का पता ने चलता वह चीज आपको extra में feel होगी extra में suspension ऐसे tune है की soft suspension है बट फिर भी आपको जब भी आप उसको किसी off-road condition पे पैच पे चलाओगे तो आपको वह feel होगा वह जलकिनेस वगेरा वह आपको उस कार में feel होगी तो उतने suspension wise मैं बोलूँगा पंच ज्यादा better है extra से उसके अलावा अगर मैं बात करूँ बॉडी रोल भी उस कार में ज्यादा नहीं है दोनों कारों में similar आपको बॉडी रोल दिखेगा handling की बात करूँ तो मुझे कही न कहीं punch handling wise ज्यादा अच्छी लगती है ज्यादा highway में आपको ज्यादा control punch में देखने को मिलेगा cover weight भी ज्यादा है गाड़ी अच्छी तरह चलती है highway में पकड़ के तो highway अगर prospect से बात करूँ तो punch एक better option है hondai extra के recording तो conclusion मोटा मोटा यही बैठता है यार कि अगर आपकी driving जो है वो city में ज्यादा है उस case में आप hondai extra की तरिफ जहिए उसमें एक तो आपको refined engine मिल रहा है प्लस आपको जो city purpose के लिए अगर आप देखोंगे तो वो कार आपको ज्यादा better लगेगी और वहीं बात करें highway के लिए highway अगर आपकी running ज्यादा है और आप लोग highway में ज्यादा चलते हो तो उस case में punch आपको अच्छी लेगी और वहीं अगर आपकी running city में ज्यादा है और आप city में ज्यादा travel करते हो तो उस case में extra भी एक अच्छा option है extra की तरह भी आप जा सकते हो because extra भी city purpose के लिए बढ़िया कार है gear shifting smooth है, clutch बहुत light है, refined engine है तो city purpose के लिए extra एक बहुत बढ़िया कार है और वहीं अगर मैं बात करूँ अगर running ज्यादा highways की है तो उस case में आप पंच की तरफ जा सकते हो दोनों कार बढ़िया है, depend करता है आपका uses के उपर और आपकी requirement के उपर बट simple सी बात एक और चीज है कि अगर आप यह सोचके जा रहे हो कि आपको mid-size qv segment या SUV segment वाला feel extra में मिलेगा तो वो आपको उसमें कार में नहीं मिलेगा, आपको कहीं न कहीं वो hatchback से similar जैसे कार लगेगी और आपको hatchback वाला feel उस कार में आएगा तो अगर आप सिर्फ एक उस prospect से देख रहे हो कि हाँ यार मुझे एक SUV फील वाली कार चाहिए तो उस case पे भी आपको Tata Punch ही एक बढ़िया कार लगेगी या Tata Punch ही आपको सूट करेगी आपके कुछ डाउट सो ग्लियर कर पाया हूँ इस वीडियो में अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक टो इस वीडियो अर अगर आप एचल में नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब तो आपके एक लाइक और आपके एक सपोर्ट से हमें बहुत ज़्या मुटिवेशन मिलती है तो गाइस इस वीडियो में इतना ही मैं मिलता हूँ आप से नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाइए